को यह ओंसन का मॉडल किया था कि अच्पिट क्वाजिटिव चार्ज विध इलेक्ट्राइंग लिए लाइक फ्लंस अ पूरिंग इन सीजन और सीजन वाटमालन कि यसको एक्षेप्ट क्यों घिया थो यसको फ्रिजिट करने का प्षोप करने का तब चार्ज सीज़ है ढुस्य क्षेप्ट कर रहा था कि आटम का जो चार्ज और मास है कि उसने जो मॉडल बना है तो उसमें पिनेट चाज आटम पर कर दिया खिकिन रीजन सब्सक्राइब करने का रीजन लिमिटेशन क्या थी कैनोट एक्स्प्लेंट की वाई अलफा पार्टिकल्स स्कैटर्ट तू लाज एंगल रोग बहुत पॉपुलर स्टेट्मेंट जिसने क्या बोला था जब रिजल्ट आये उसने कहा था कि सब्सक्राइब करें तॉम्संस मॉडल ठीक नहीं हो सकता कि जैसे फिफ्टीन इंच टिशू पेपर को हिट करके बाउंड कर रही है तो उसने कहा कि अगर्मी का वेपन यूज करते हैं कि फिफ्टीन इंच की शेल्ल फायर करना हूं टिशू पेपर वापिस आ रही है वहां प तॉम्स online पूर च्रॉड़ाहता है रही है जूगरीन इंच करें यजज एब दॉसूर लेविट नहीं पूर रहोग्यां एपना Thompson's Ma द् er मौडल आपनों एम भॉनौम्दािझ Thompson's Ma द लॉजल of an atom of Plum putting model according to thompson's model according to thompson's model every item consists of every item consists of a positive charge distributed in positive charge distributed a certain region with electrons embedded with electrons in this distribution of positive charges plums in the pudding plums in the pudding combined in the distribution of positive charge like plums in a pudding or seeds in watermelon like plums in a pudding or seeds in watermelon like plums in a pudding or seeds in watermelon in a pudding this model was this model was initially accepted because it can explain the stability because it can explain the stability of atom due to electrostatic force it can explain the stability of atom due to electrostatic force between electron and the positive charge electrostatic force between electron and positive charge normal normal diagram atom consists of positive charge with electrons embedded in it is a plum pudding model it can explain stability due to attractive force between positive and negative charge moreover the total charge on the atom is zero and can explain the neutral nature of atom and can explain the neutral nature of atom limitations of and can explain the electron and can explain the electron and can explain the blue circles show functions of thompson's model first is thompson's model cannot explain the line spectrum of thompson's model cannot explain the line spectrum hydrogen atom line spectrum which was observed experimentally because we're experimental vector so thompson's models explain the news of the other which was observed experimentally in second thompson's model cannot explain the result of alpha scattering experiment next is rutherford's alpha scattering experiment she i have a final you through the connect and result check the information now आप आने वाले बनों मैं तो दोश बोलता हूं अगर आना ओफ लाइन तो एगरी कोई नहीं करता है तो यह तो वैसे भी थोड़े दिन का से लेबर रहे गया अब यह एलफा स्कैरिंग एक्स्पेरिमेंट अगें जैसे कल बताया था रदोफोर्ड को खुद भी नहीं पता था की अलफा बार्टिकल की प्रॉपर्टीज कि यह उसको से यह पता था कि अब बाटिकल एक पॉसिटेव चार्ज है जो किसी रेडियो एक्टिव निपले से निकल रहे तो उसने एक अन्स्टेबल रेडियोएक्टिव नूक्लिया लिए अलफा पार्टिकल इस शोन देडिया एंड अल डरेक्शन गाविगो उसने कॉली में पीटिट बीम के लिए उसने लेडगे स्क्रीम यूज रेडट स्क्रीम में लेट स्क्रीम बास किया तो लेट स्क्रीम बैसिकली नीटीचन पशब करती है तो सिर्व एक छिन बीप अलफा पार्टिकल जए हो इसमें से निकल के पास करेंगे फिकाज शो किया कि होल में से अल्फा पार्टिकल निकले एंड इस ट्राइक का गोल्ड फॉयल को गोल्ड फॉयल को स्ट्राइक क्या एंड दिनी अब्सर्ब्स इंटिलेशन और यह स्क्रीम कौन सी थी जिंक सिल्फाइब इस ने चारो तरफ ग्रीन कलर से श्वाइज इस इंक सिल्फाइब लगा दी थी अब्स प्रीज अब्स अफ दी अल्फा पार्टिकल्स आइधर गोई अडिए टेट पर यह स्काटर्ट थू स्मॉल आंगल्स तो जैनरी ज्यादा पार्टिकल्स प्रीट इ बात मतलब वापिस आ रहे थे स्ट्राइक करके गुर्फोयल को सो इसके बेस पे रदर फोर्ड ने कंक्लूजंस निकालनी शुरू कि प्रकस्ट इस एक्स्पेरिमेंट उसने और के मिस्ट्री में आपने क्या लिगा था दी ट्रेस कितने वाने वाने थाउजंड वने ट्व का जो पेपर जो उसने प्रेजंट किया तो उसमें 12,000 तो वने ट्वेल दाउजंड अफ़ अल्फा पार्टिकल री ट्रेस देपाद तो उसने मॉडल बनाना शुरू किया अब उसने डेडियस बताया जैसे तॉम्स ने डेडियस बताया था टें टूदी पार माइनस तें तो दूद ने भी आटम का रेडियस तो वहीं बताया उसने नुकलियस का रेडियस क्या बताया कैसे बता जला उसे 10,000 फ्टीन वाइनस फिटीन या माइनस फुटीन बदाफोर्ट स्मॉडल में प्रफटी कैसे निकाला उसर नो कि रेडियस होना चाहिए हाव डू रदफ़ोड नो कि रेडियस यह होना चाहिए कैसे निकाल सकते हैं अगर आप रदफ़ोड की जब अचितने वापिस आरे सर उससे इसने कैलकुलेशन परियो होगी कैसे मदलब आप बताओ न मैंको आप रदफ़ोड से जाधा फिसिक्स बढ़ चुके और अधर ने इतनी वी निपड़ी है आप उससे ज्यादा बढ़ चुकिए यह उसे बनाऊंगा अच फेल्ए गई यह वपफुली आजाएगी शायद कल भी आगी थी यह मेपास अगर नि है यह पर जाके अगर अल्फा पार्टिकल रुखते हैं तो उसने इसी को नुक्लिप इस घ्रहाएं जा जैसे जैसे जाने जी बढाएंगे यह इना locked रटेbe गाना वो जो डिस्टेंस होगा वो टॉनिक्लियर रेडियस में इस्यूम कर सकता हूं तो उसने कंसेप्ट लगाया कि जो इनीशल का इनार्टिक इनर्जी के अल्फा पार्टिकल की देट कि इसके इन्टू अल्यक्त्र स्वाइब लेक्ट्र स्टाटिक पोटेंशल इनर्जी का फॉर्मिला के क्यों नूक्लियर प्रचार्ज जैडी अल्फा बार्टिकल पर चार्ज तुई तो टूई इंटू जैडी तो टूई इंटू जैडी बाया नॉट अगर चली भी जाएगी तो स्टोरी तो सुने लेना होगे कि सारी मतल्ब मॉडल तो मैं लिखाई दूगा अगर सो हम अल्फा बाटिकलल अल्फा स्कैटरिंगे इस्पेरिमेंट के पहले डिज़र निगे कि उसने जो कुंक्लूजिन की एक्स्पेरिमेंट हमें समझ में आ गया कि अलफा पार्टिकल्स है मेट टू स्ट्राइक दा गोल्ड फोईल थिन गोल्ड फोईली था कि मुल्टीपल लियर्स नौ क्रिस्टल के इंपेट एक्सी रेंटल डिसकवरी थी अगें वो करकुछ और करना कुछ और चाहते थे विज ड़्ट एकरिशर्ड व लफर ड्लफ इंप ओर्ट र इंपरिम ड़्टार र क्वाझ्टरं इंप्रिम युकि आर गीजर्डा G G G-E-I-G-E-R G-E-I-G-E-R Giger and Masden M-A-R-S-D-E-N Giger and Masden performed alpha scattering experiment performed alpha scattering experiment designed by devised by Google devised by Rutherford devised by Rutherford the experimental setup consists of the experimental setup consists of the experimental setup consists of a radioactive source a radioactive source which can emit alphabeticals which can emit alpha particles the alpha particles emitted by the source the alpha particles emitted by the source are collimated into a narrow beam using lead screens the alpha particles emitted by radioactive source are collimated into a narrow beam using lead screen using lead screen using lead screen which can be used to absorb the radiation which can be used to absorb थू दो गोल्ड फॉइल तो क्योंवेंट इडाप कम अद्लब होते हैं थीन दीन भीम फॉब अब एक व्यूम्हेंट इसके अलवट फॉल नुद पोल उनुद्टी व्यूम इस अलवट तो फॉल उनुद्ट पोलोग फॉल एक वैप शुरत तेवली जीजे लिगा I'm a gold foil of thickness 2.1 into 10 raised to the minus 7 meter gold foil of thickness 2.1 into 10 raised to the minus 7 meter when this collimated beam passes through gold foil the gold foil thickness 2.1 into 10 raised to the minus 7 meter when this collimated beam passes through gold foil the alpha particles are scattered in different directions alpha particles are scattered in different directions and the angle of deviation is measured by placing zinc sulfide screens all around the gold foil when alpha particle strikes a zinc sulfide screen when alpha particle strikes a zinc sulfide screen a scintillation is produced when alpha particle strikes a zinc sulfide screen a scintillation is produced a scintillation is produced a scintillation is produced a scintillation is a bright spot which will absorb and low energy emit exactly so fluorescence is a phenomenon of absorption of high energy photons and re-emitting them in the form of low energy is a this is the tube the led tubes led tubes led tubes cove kohl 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 वो साइए रेडियेशन हाई एनर्जी रेडियेशन सब्सक्राइब करके रियमिट करता था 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 इसले हम भोलते था फ्लोरेसंट ट्यूब आजकल एलिडी ट्यूब लगनी शुरू होगी है एफिशेंसी जाद होती है उसकी जाद है और आप कई पर अगर मार्केट से लेडी बल्ब लेने जाओ तो उसके उपर डेट डालके देते हैं आपको कि कि किस दिन आपने वह लेडी बल्ब खरीदा विकास ते से गरिंटी ओवनियर कि वह एक साल तक खराब नहीं होगा ब्रेकेज नहीं बट फ्यूज नहीं होगा विकास वीजन बिंग आपका जो नॉमल टंग्स्टन फिलमेंट बल्ब होता था उसमें एक फ्यूज वायर है नॉमल बल्ब सबने देख तो आप अब जितनी फिजिक्स पड़ी है उस हिसाब से आ लुज आप करते तेंगें क्यों तरिंट पोटेंशलिक्ट इस जब आप स्विच आन्या सुच ओफ करोगे दिर इस लाज चेंज इंग करंट इंग कोई लाज चेंग करंट इंग कोई मिन्स इस लिंक्त विड़ाइब कोई चेंजस फास्टर दा चेंज इन मेगनाटिक फ्लक्स लाज़र विल बी दें दीज्ट करंट तो इंड्यूस्ट करंट के कारण कई वाजिशका फिलमेंट कोई जो है वह मेल्ट कर जाता है एलीडी में ऐसा कोई फिनॉमेना ही नहीं है कुछ कोईल ही नहीं है जो मेल्ट करें जो फ्यूज और एक सिंपल कनेक्शन एक डायोड लगा हुआ है तो उसमें कुछ ऐसा है नहीं तो बहुत इसमें कुछ खराब होने वाला है नहीं आप कई बदी अब्सक्राब करोगे कि एलीडी बल्ब जो होते हैं अगर वो गिर जाए आ होती है अब सब मोभाइल फोन यूज करते आपके बहुत बहुत बरीकिरा भी होगा वेट से नीचे गिर गया हाथ से छूट गया और रिख्यॐ अब्सक्राब क्यों उसकी बॉडिडामज हो सकती है क्रीन डामेंज हो गई है तूट गई है इस टूट गया पीछे पीचे का ग्लास कवर तूट गया है तो उसका सर्केट कभी खराब नहीं होता है सेमिकंडॉक्टर सेवर डिस्टिंक्ट इड्वांटेज शॉक प्रूफ डिवाइस अगर आप पुराने फोन देखोगे ना जो नोकिया आते थे नोकिया 1100-1200 उसकी तो बॉडी भी तूटती है उसको जैसे मर्जी फैंक लो फॉस्ट प्रोस नीचे गिर जाता तो भी चलता है तो सेमिकंडॉक्टर के एड्वांटेज होती है शॉक्प्रूफ फ्लोरसें ट्यूब्स बहुत एजिली डामेज हो जाती है कई बार यापके घर में पुराने ट्यूब लगी है तो उसका पाउड होई बार पार्टिकल करे करें व्हिकैक एपनी इंडियों कुभ स्टेपल होती है सब्सक्राइब नीचे वेकंड सपेसिज सब्सक्राइब फोट对क्ट विजब तो विजिबल तू आपको देखता है विकर्स हर वेवलेंद आपको दिखती नहीं है इसका कोई एक्जाम्पल दे सकते हो कि आपको हर वेव नहीं दिखती तो अपने प्रिवास्ट थे हो दिया फीट एक्स्चेंज पड़ी थी प्लस वन में अ यह को आपका टेंपरेचर जी दो केलविन नहीं से जादा अभी कि जाने अब लोल कर रहे हो कि निशा मैं अभी रिडियाशन ऑद करें पर चैन्टाव लो नहीं करें आप लाइट इमिट नहीं कर रहे हैं विजिबल लाइट कि आप जो रिडिएशन के में आ रही हैं इंफराइड रिजन में युवी तो अविए जब को प्राब्लम होने लग जाती है कि अगर आप विजिबल रिजन में करते हैं आप सब लोगते मतलब आप लूम में जाते तो लाट हो होगा वो विजिबल रीजन में लाई करेगा तो उसको देखना असान रहता है और गीगर जिसका मैंने नाम लिखा पहले जो जिसने एक्सपरिमेंट गया था इंफेक्ट गीगर वॉस्थ परसन हो डिवाइज इस मशीन विच इस गीगर मुलर काउंटर एक और साइंटिस था समय तो हॉसटा यह जो कुछ देर मतलब दोनों के बीच में लाइक तरह ना तो स्टेबल होता है ना हाईली अंस्टेबल हो था खुआ हुआ पारिकवट पार्टिकल सब्सक्राइब करने वाले के लिए विकास वह एजी लिए वैलेबल था विटा मिशन तो तब अभी शुरू भी नहीं हुई थी तो बीटा गामा के मतलब साइंस दीरे थी देड वेल्प होती है न तो जिस ताइम पे वह एक्सपरिमेंट उसने किया था सब्सक्राइब के बारे में थोड़ी बहुत थी वह भी अल्फा पार्टिकल नहीं पता था क्या होता है मोरोवर गामा हम ले नहीं सकते हैं तो उनकी डिविएशन बहुत असान होगी तो आप नुक्लियस की प्रॉपर्टी नहीं स्टडी कर पाऊगे से किंडि अगर हम थॉंसन मॉडल के आप से भी चले अगर नुक्लियस के अंदर पॉजिटिव चाल्ज इस उन्होंने एलेक्ट्रान को ट्रैप कर देना था प्रकास उनका माह स्मॉल अब चीजों को अगर प्रेक्टिकली सोच के देखो you can write country click at the last bishop« पतान a scintillation scintillation is produced so you can write these scintillations are observed these scintillations are observed and counted these scintillation are observed and counted at different angles at different angles from the direction of from the direction of incidence of the beam the angle theta of deviation the angle theta of deviation of alpha particles the angle theta of deviation of alpha particles from its original direction it's called scattering angle it's called scattering angle then you write observations of alpha scattering experiment observations of alpha first thing is position is called scattering angle theta it's called scattering angle theta observations is this most of the alpha particles most of the alpha particles pass straight through the gold foil undeviated pass straight through the gold foil undeviated which means that क्या कंक्लूजन निगा ली उसने most of the space is empty they are not because अगर वो undeviated जा रहा है मतलब वो किसी से कुलाइड किया नही तो इससे उसने गाना कि most of the space is empty so you can let most of the alpha particle pass straight through the gold foil undeviated which means that alpha particles do not suffer any collision when they pass through the gold foil second is only about 0.14 percent only about 0.14 percent of the alpha particles which passes through gold foil only about 0.14 percent of the alpha particle which passes through gold foil which passes through gold foil which is more than 1 degree which is more than 1 degree third third about 1 in 12,000 of the alpha particles strikes the gold foil and retrace their path and retrace their path and retrace their path and retrace their path so you can write before passing through the gold foil before passing through the gold foil no alpha particles no alpha particle suffers deviation no alpha particle surface deviation because because outside the gold foil electric field is zero no alpha particle surface deviation because gold foil is neutral because gold foil is neutral and cannot exert force on positively charged cannot exert force on positively charged but when they pass but when they pass through the gold foil but when they pass through the gold foil there exists columbic interaction of alpha particles with positive and negative charges inside the atom of positive and negative charges present inside the atom of positive charges and electrons if positive charges and electrons if positive charges and electrons are uniformly distributed as in thompson's model then electric field inside the atom will also be zero then electric field inside the atom is zero and large angle scattering is not possible and large angle scattering is not possible is not possible . so the नेक्स्ट लिखो आज इसको नोट में लिखो रादर थेन एक्समेशन में लिखने के विख एफ़ोड की एक्समेशन नहीं थी हम आज कल ऐसे एक्समें कर सकते हैं एस अलफा पार्टिकल दिख एस अलफा पार्टिकल एस 7,000 ताइम्स मोर्मेस तर then electron as alpha particles is 7000 times more massive as compared to electron therefore when alpha particle travels with large speed therefore when alpha particle travels with large speed it can be deflected only due to some strong electric field intensity some strong electric field intensity you note my second point as gold foil used is very thin as gold foil used is very thin so what can we conclude मतलब हम बैसिकली मान के चल रहे हैं कि गोल्ड फॉइल इतनी थिन है कि अल्फा पार्टिकल विच पासेज तूद गोल्ड फॉइल इस नॉट सफरिंग मल्टिपल कोलिजिंग अगर बहुत सारी थिक गोल्ड फॉइल ले लूंगा तो वह टॉप लियर से अगर डिफ्लेक्ट में होगी नीचे वाली लियर से हो जाएगी उसके नीचे वाली लियर से हो जाएगी हम यह एजिम करके चल रहे हैं कि वह एक ही ले Alpha particles will not suffer Alpha particles will not suffer more than one scattering and they passers through the gold boil also it is assumed that gold foil remains at rest you when calculating the nuclear radius is coming club is every many formulae click at a given alpha particles are at large distance large distance large distance because potential energies inversely proportional to distance to large distance specific kinetic energy and distance of closest approach we say that it's a that kinetic energy gets converted into potential energy but practically if you think of alpha particle positive charge gold nucleus approach they should acquire a common velocity there's an center of mass of mass of mass of mass एफ मासों कि क्योंकि एंटर्टर्नल फोस्स के करण बेलासिटी चैंज हुए तो अल्फा पार्टिकल के विलॉस्टी कम होगी गोल्ड यूउट्लियस के विलॉस्टी बड़ेगी और यह प्रसेस तब तक चलता रहेगा जब दोनों कॉमन विलॉस्टी क्वाइब निकल देत अल्फब आटिकल का मास वर यू और अम यू और गोल्ड नुक्लियस का मास बन नैंटी सेवन एम यू तो 50 टाइम सेविए कि इसलिए मैंने अदर्वाइस मैं जब एक्वेशन लिखता तो मैं कहता कि इनिशल का इनार्टिक इनर्जी इसको फाइनल पुटेंशिल एनर्जी प्लस का इनार्टिक अनर्जी और पार्टिकल और गोल्ड नुक्लियस इस ना तो अल्फा पार्टिकल रेस्ट पे आएगा एक्ट्वल में और ना इक गोल्ड नुक्लियस रेस्ट पे रहेगा दोनों एक कॉमन विलास्टी क्वाइर करेंगे विकस्ट एट वस्टेट अप सेंटर अफ मास पट हमने एज्यूम कर लिया कि अल्फा पार्टिकल भ मुआ दो है नहीं क्वेक्वे रेडिस में रिक्टलेटिंक टियर रेडियास जाइट हीव रेडिया कि अरमों यह लिखो और दिस्टंस aucun्हस स्पुश्ट अप्रोच नुखलेटियस और इस्टंस अप्लोजेस्ट अप्रोच अप्लिछ सक्राइगгрं वें इसे पीसे सेटेशनरी वाल केया किलेटिंग नुक्लियर राइडियर प्रिस्टेंस अप्रोश अप्रोच वास्च बादर फोर्ट सॉट्वाल एंड फास्ट बादर फोर्ट जो यह मैं लिकेंगे जो के शेमें लिकेट postulates of Rutherford's model every atom consists of first is every atom consists of a central core called atomic nucleus every atom consists of a central core called atomic nucleus in which entire positive charge in which entire positive charge and almost entire mass of atom is concentrated almost entire mass of atom is concentrated because electrons barna but unka mass negligibly smaller almost entire mass is concentrated second is size of nucleus is of the order of size of nucleus is of the order of 10 to the power minus 15 meter which is very small as compared to which is very small as compared to size of atom which is very small as compared to size of atom which is of the order of very small as compared to size of atom which is of the order of which is very small as compared to size of atom which is 10 to the power minus 10 meter third electrons move around the nucleus electrons move around the nucleus and the total positive charge on the nucleus and the total positive charge on the nucleus is equal to total negative charge on the electrons that is atom is electrically neutral that is atom is electrically neutral the centripetal force required by electron the centripetal force required by electron to move in circular orbits the electrostatic force required by electrons to move in circular orbit around the nucleus is provided by electrostatic force of attraction electrostatic force of attraction electrostatic force of attraction between positive nucleus and electrostatic force and negative electrons so next time we will study impact parameter we will study impact parameter or not we will study the not we will study the impact parameter or distance of closest approach to derivation so it is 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 that is that is the distance of closest approach but if moving proton stationary proton approach to they will require common velocity moving proton velocity vial stationery wala rest pair common velocity कित्मी होगी conservation of momentum लगाएं तो कित्व होगी जो इनीशल velocity of center of mass की है एक मूव कर रहा है क्रेस्ट पे विलास्टी उप सेंटर उफ मास का फॉमिला ज्या होदा कित्व होगी एक्स्टरनल फोर्स नहीं लग रही तो हम यह मान के चलते हैं कि center of mass की विलास्टी सेम रहेगी कंसरवेशन आफ लीनियर मेंटम कि अपने लौज और में लिखा दा पर्मॉला दोटेशन में गैसे लिखा था पीज इक्व इक्वल्स टू है टोटल मास इंटू विलास्टी उफ सेंटर अफ मास विलास्टी उफ शेंटर उफ मास क्या तो अगर पहले विए तो वन दिस्टंस प्लोजस्त अप्रोच दोनों के विलास्टी वी वाइट होगी तो ताहिए दो ती निमेरिकल करेंगे दिफरेंट थे और फिर उसके बाद लिमिटेशन दिखे दिन विल्मुव पोहस मोडल बहुत में सारे डिवेशन साएंगे बिकास एनर्जी एडियर्स विलास्टी वह से बहुत नहीं निकाली विल् engag यवेलेक्ट्रानसा होती कैसके को अथमेंशन्य पोहस ने Cr лиш F Nichase क्या दीया था विवाइस ही इस एकुल टू मलाव जिल्हों फर्स्वेदोर्ण फर्स्वह और आपन विल्าस्टी ओ लावेसी दिस को मु enorm होता है इस फिल्हावेसीट इस थे काुसम्डत आस इस लॉ और इसके वेल्यू वन बैं 137